प्रदीप जी जानना चाहेंगे कि ये जो इशू हुआ है आज, जो आपने बीते कुछ समय में एक आंदोलन भी अभी आप लोगों ने किया है शराब को लेकर के कि केजरीवाल सरकार ने जो है शराब के जो ठेके गली गली में खोल दिए, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जनता न्यूज़ का बहुत स्वागत है। दीपक जी, आपको मैं देखता आ रहा हूँ कि आप हर आंदोलन में बढ़ चढ़ के कवरेज करते हैं और मैंने विधानसभा के आपको पूरी लोकसभा में ही देखा है। और पहली बार केजरीवाल जी अपना वादा पूरा कर रहे हैं। उन्होंने कहा था कि मैं दिल्ली को सिंगापुर बना दूंगा, तो उन्होंने दारू के ठेके खोल के दिल्ली को सिंगापुर बना ही दिया है। चाहे बेशक आपके घर में पानी ना आए, आपके वार्ड के अंदर सफाई ना हो, आपके घर घरों के अंदर पानी घुसा रहे जल बोर्ड का, लेकिन आपके यहाँ पर हर वार्ड में दो ठेके आपको मिलेंगे।
नहीं प्रदीप जी, ऐसा है ना कि जो गवर्नमेंट की, जो मैं किसी से बात कर रहा था एक्चुअली, तो मुझे किसी ने ये बताया कि भाई ये ऐसा सरकारी ठेके तो बंद हो रहे हैं, मतलब हो गए हैं। अब ये हो रहा है कि लोग जो कच्ची शराब से लोगों के आपने बीते कुछ समय में सालों में देखा होगा मृत्यु भी हो गई है, जिसका रिकॉर्ड ही नहीं होता कुछ कच्ची शराब को, उससे बचने के लिए गवर्नमेंट ने ये किया है कि भाई प्राइवेट उस पर दे दो ताकि शराब जो भी पिए वो एक तो जो शराब है वो लीगल नहीं होगी, उसका लीगल प्राइस होगा, सबको एक्साइज ड्यूटी लग करके वो शराब की मतलब जो बिक्री होगी, और क्योंकि लोगों के घरों के पास होगी तो ये लीगल शराब जो बिकेगी वो बंद हो जाएगी। इसके बारे में क्या कहना है?
जहर तो जहर है, ईजी अवेलेबल होगा तो ज़्यादा पिया जाएगा। पहले जो गवर्नमेंट के सरकारी ठेके थे, जो शॉपिंग सेंटर्स के अंदर खुले हुए थे, उनके अंदर कुछ क्राइटेरिया हुआ करते थे कि वो मंदिर के पास नहीं होगा, वो किसी स्कूल के पास नहीं होगा, किसी धार्मिक जगह के पास नहीं होगा। लेकिन अब तो हर गली में ठेका हो सकता है, उसमें कोई क्राइटेरिया नहीं है। और तो और केजरीवाल जी का बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने इक्कीस साल उम्र कर दी युवाओं की, ताकि युवा और ज़्यादा शराब पिएँ। जो उम्र पच्चीस साल हुआ करती थी, केजरीवाल जी ने उसको कम करके इक्कीस साल कर दिया है। तो युवाओं के लिए तो बहुत अच्छा फ्यूचर डिसाइड कर चुके हैं केजरीवाल जी।
नहीं लेकिन सर, अगर अब उस चीज़ की अगर बात की जाए, गवर्नमेंट जैसे कि आप लोगों ने इशू उठाया कि भाई ये तो प्राइवेट कर दिया है, तो गवर्नमेंट ने जो बीजेपी सरकार है उसने भी काफ़ी चीज़ें प्राइवेट कर दी है, निजी हाथों में सौंप दी है, तो ये आपको लगता नहीं है कि आपको अपनी सरकार के लिए भी बोलना चाहिए? उन्होंने उन्होंने तो रेलवे भी कर दिया, एयरपोर्ट कर दिया, एरोप्लेन कर दिए, सब कुछ, मतलब एयरलाइन भी उन्होंने बेच दी, तो उसके लिए आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो भाजपा ने प्राइवेटाइजेशन किया है वो लोगों की सुविधाओं के लिए किया है। अगर आप पिछले कुछ सालों में देखें तो जब से रेलवे का कुछ एक पर्टिकुलर स्पेसिफिकली विभाग प्राइवेट किया गया, जैसे सफाई का विभाग है जहाँ पर रेलवे के अंदर बहुत ज़्यादा गंदगी हुआ करती थी। अब आज की तारीख में आप जाके देखें रेलवे स्टेशन कितने चमके हुए मिलेंगे, एयरपोर्ट देख लीजिए आप कितने चमके हुए मिलेंगे। जो भी हमने प्राइवेटाइजेशन किया है वो लोगों की सुविधाओं के लिए किया है, ना कि उनको उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है। केजरीवाल जी सर, केजरीवाल सरकार ने जो किया है, दारू के जो ठेके खोले हैं, अब हर वार्ड में आपको दो ठेके मिलेंगे और वो ट्वेंटी फोर सेवन खुला करेंगे। तो अब ये बताइए कि युवाओं को जब ईजिली शराब अवेलेबल होगी तो जहाँ पर वो जब टाइमिंग हुआ करती थी तो लोग लोगों की मजबूरी हुआ करती थी, वो नहीं मिल पाएगी। लेकिन अब क्या होगा, अब तो परमानेंट मिलेगी, कहीं पर भी आप जाइए आपको शराब अवेलेबल होगी। तो जो युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ केजरीवाल सरकार कर रही है, ये तो आप देख ही रहे हैं। और दूसरी बात कि जिस तरह से केजरीवाल सरकार ने अपने वादों से मुकरे हैं, ये वादा तो उसने पूरा कर ही दिया है। जिस तरह से आप देखिए कि केजरीवाल जी ने कहा था हम इतनी यूनिवर्सिटी बना देंगे, इतने नए स्कूल बना देंगे, इतने नए मोहल्ला क्लिनिक खोल देंगे। आज मोहल्ला क्लिनिक वार्ड में एक भी नहीं होगा, लेकिन दारू के ठेके दो मिलेंगे आपको।
ये भी एक चीज़ है, देखिए स्कीम में तो था गवर्नमेंट की, लेकिन लोगों को फ़ायदा भी मिला है। मोहल्ला क्लिनिक की आप बात करें, जो सरकारी सुविधा है ना, हम उन पे आते हैं कि अगर सरकार ये इस चीज़ को कर रही है तो उसमें सरकार अपना कोई ना कोई फ़ायदा तो देख ही रही है ना, उनको कोई ना कोई प्रॉफिट तो इससे होगा, तभी तो गवर्नमेंट ने ये स्टेप उठाया है।
बिल्कुल, सरकार का नहीं, केजरीवाल जी का फ़ायदा है। दस हज़ार करोड़ का घोटाला किया उन्होंने इसमें। किसी एक व्यक्ति को पूरी दिल्ली का सर ठेका देने का मतलब क्या होता है कि कहीं ना कहीं तो करप्शन है।
ये तो रिकॉर्ड में नहीं है एक्चुअली ये कहा कहा
ये रिकॉर्ड में नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि पूरी दिल्ली का ठेका सिर्फ एक व्यक्ति को मिला है, एक एजेंसी को मिला है।
अच्छा।
तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं होता कि पूरी दिल्ली के सरकार जो जो भी प्राइवेट ठेके ले रहा है वो सिर्फ एक व्यक्ति है, कोई अलग अलग कंपनी नहीं, सिर्फ एक कंपनी को पूरी दिल्ली का ठेका दे दिया गया है। अब वो जिस मर्जी तरह से उसको यूज़ करे, जैसे मर्जी उसके शराब को बेचे, वो उसके ऊपर डिपेंड है।
लेकिन अगर देखा जाए तो अब और इस पूरे सिस्टम में अगर देखा जाए, शराब के जो ठेके हैं वो शुरू हो जाएंगे अब गली गली में, जिस तरह के हर मोहल्ले में खुलना शुरू हो जाएगा। इससे ऐसा आ, मैं किसी से बात कर रहा था तो मुझे किसी ने बताया कि अब हर जगह शराब बिकनी शुरू हो जाएगी। तो आपको लगता है कि ये जो सोसाइटी जो देख जो हम लोग देखते हैं, सोसाइटी की जब हम लोग बात करते हैं, जहाँ हम लोग रहते हैं, उसके आसपास के एरिया में इसका क्या असर होगा?
अब जैसा कि हम लोग पिछले कई दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं, हमारी आर डब्ल्यू एस जो हमारे रेजिडेंट हैं, जो हमारे स्कूल्स हैं, अगर उनके पास कोई भी ऐसा ठेका खुलता है तो हम उसका उसको खुलने नहीं देंगे, चाहे हमें पुलिस में अरेस्ट देना पड़े या कुछ भी करना पड़े, हम वहाँ पर नहीं खुलने देंगे।
लाइसेंस है सर, आप रोक कैसे सकते हैं?
वही हम बता रहे हैं कि अगर किसी आर डब्ल्यू ए के पदाधिकारियों को और उस कॉलोनी के लोगों को अगर किसी चीज़ से प्रॉब्लम है, चाहे सरकारी हो चाहे कुछ भी हो, क्योंकि कानून व्यक्ति पब्लिक के लिए बनाए जाते हैं, ना कि पब्लिक के लिए कानून बनाए जाते हैं। कानून जो बनते हैं, जो भी लाइसेंसिंग हुए हैं, वो पब्लिक के लिए बने हैं, ठीक है, और पब्लिक को अगर उससे ऑब्जेक्शन है तो कैसे खुल जाएगा?
जी जी नहीं, लेकिन अगर गवर्नमेंट अगर चाहेगी, अब आपने जैसे बताया, हालांकि हो हो सकता है कि गवर्नमेंट इस चीज़ का ध्यान रखे कि आसपास स्कूल ना हो, मंदिर ना हो, या ऐसा ऐसा कोई सोशल कोई ऐसा कोई वहाँ पर बिल्डिंग ना हो कि जहाँ पर लोग इतनी संख्या में कलेक्ट होते हो, इकट्ठे होते हो, तो उस जगह से बच मतलब बचने के लिए अगर वो ठेके खोलते हैं और प्राइवेट प्राइवेट इस चीज़ को किया है, तो अब मैं आपसे एक आखिरी सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि अब आपको क्या लगता है कि बीजेपी आगे क्या स्टेप उठाने वाली है?
देखिए, भाजपा भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता, क्योंकि हम लोग इतने सालों से काम करें तो हम लोगों से कहीं ना कहीं टच में हैं, तो और जो लोग, जिन लोगों को इस चीज़ से आपत्ति हो रही है, जैसे स्कूल के पास महावीर एनक्लेव में ठेका खुला था, हमारे जो स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन रेखा विनय चौहान जी ने वहाँ जाकर प्रदर्शन किया खुद, क्योंकि वहाँ के ही लोग आए थे उनके पास कि जी हमारे घर के पास ये ठेका नहीं खुलना चाहिए, तो वो नहीं खुलेगा। और दूसरी बात, हमें आपत्ति नहीं है ठेके खुलने से, जहाँ पुराने ठेके चल रहे थे चलें, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे को उस चीज़ से, लेकिन अभी क्या फ़िलहाल जो ठेके नए खुल रहे हैं हमें उससे दिक्कत है, और वो ठेके सारे के सारे ऐसी जगह पर खुल रहे हैं जहाँ पर कि लोगों का रेजिडेंट भी है और वहाँ पर लोग उस चीज़ का ऑब्जेक्शन कर रहे हैं।
शॉपिंग सेंटर में जो पहले के जो क्राइटेरिया थे वो बिल्कुल सही थे, सरकार ने कुछ सोच के ही खोले थे, वहाँ पर जो चल रहे थे उन्हें चलने में कोई दिक्कत नहीं है हमें। लेकिन अब ये जो उन्होंने सिस्टम किया है कि हर वार्ड में दो ठेके, तो वो कहीं ना कहीं उस पर हमें आपत्ति है और हम जितना भी हो सकेगा हम उसका विरोध प्रदर्शन करेंगे। केजरीवाल सरकार से एक चीज़ और है कि उसने युवाओं के लिए बोला था कि जितने भी ठेकेदारी में युवा लगे हुए हैं उनको परमानेंट करेंगे। उन्हें परमानेंट करने के बजाय उनकी नौकरी छूट जाएगी अगर इस तरह से वो दारू में नशे में डूबे रहेंगे तो दिल्ली को तो नशे में डुबा रहे, दिल्ली का युवा अगर नशे में डूबा रहेगा तो वो कहाँ से तरक्की करेगा।
लेकिन सर ये आरोप तो बीजेपी पे भी लगते रहे हैं। देखिए जब इस तरह युवाओं की आप बात कर रहे हैं तो एमसीडी के जो कर्मचारी है अभी तो वो पक्के भी नहीं हुए हैं और काफ़ी सेंसिटिव जॉब रही है पूरे कोरोना काल में, उनकी सैलरी टाइम पे नहीं आई। ये बीजेपी पे आरोप लगता रहा है, आम आदमी पार्टी ने हमेशा लगाया है। अब की बार का मेन मुद्दा जो है ना ये एमसीडी का ही रहेगा, इलेक्शन का, इसके लिए आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल आप बिल्कुल सच कह रहे हैं कि हाँ, कॉरपोरेशंस के लोगों को सैलरी नहीं मिली है। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि एमसीडी कहीं ना कहीं दिल्ली उसको फंड देती है, केंद्र सरकार से फंड दिल्ली सरकार के पास आता है, दिल्ली सरकार तीनों एमसीडी को फंड देती है। तो जो आपने देखा होगा पिछले कई दिनों से हमारे तीनों मेयर केजरीवाल जी के कार्यालय के सामने धरना दे रहे थे, लेकिन उनके सर पे जू नहीं रहेंगी। उन्होंने तेरह हज़ार करोड़ रुपए एमसीडी का बकाया देना था, लेकिन उन्होंने अपने ऐड लगाने हैं भाई रोड के ऊपर। उन्होंने एक रुपये का काम करना, एक स्मोक टावर लगा था शायद कनॉट प्लेस में, उसके टावर उसके होल्डिंग पूरी दिल्ली में लगे हुए थे।
यस।
स्मोक टावर इतने का नहीं होगा जितने का उन्होंने प्रचार कर दिया। एक स्मोक टावर पूरी दिल्ली का पॉल्यूशन खत्म कर सकता है क्या? ये इस तरह का फंड जो दिल्ली सरकार के हमारे मुख्यमंत्री माननीय जो कर रहे हैं, इधर का फंड उधर, उधर का फंड इधर, कोई का, काम तो कुछ हुआ नहीं है।
लेकिन सर लेकिन सुविधा तो लोगों तक पहुंच रही है, जो उन्होंने वायदे किए थे, बसें फ्री कर दी और बिजली पानी जो है फ्री की किया हुआ है उन्होंने, काफ़ी सुविधा अलग जो आसपास के पड़ोसी राज्य है उनके मुकाबले में दिल्ली में तो सा, सारी सुविधा है और लोग उससे खुश है।
आपको मैं चीज़ बता दूं कि दिल्ली के लोग तैयार हो जाएं, जो फ्री बिजली पानी जो उन्होंने यूज़ किया है ना, वो सारा भी दारू से निकालेंगे। उनको दारू पिला के, सुन लीजिए, मैं आरोप ही लगा रहा हूँ, बिल्कुल सत्य आरोप लगा रहा हूँ, क्योंकि जो सुन लीजिए, जो बिजली पानी फ्री दे रहा है केजरीवाल सरकार, जो फ्री दे रही है वो कहीं फ्री नहीं है।
ये ये तो आप आरोप लगा रहे हैं। ठीक
आपको मैं बता देता हूँ, इसमें भी एक उन्होंने क्राइटेरिया रखा हुआ है। पहले जब हम नया कनेक्शन लिया करते थे वो छः सौ रुपये पर किलो वाट के हिसाब से मिलता था।
ठीक है।
जो घर का कनेक्शन था, घरेलू कनेक्शन, वो आज मिलता है नौ सौ रुपये किलो वाट, तीन सौ रुपये का इजाफा एक किलो वाट के नए कनेक्शन पे।
हम्म
ठीक है, अगर आप जो भी लोड इनहेंस करते हैं उस पर तीन सौ रुपये का डिफरेंस आ गया।
हम्म
पहले जो आपके व्यावसायिक कनेक्शन हुआ करते थे, जिसे हम कमर्शियल कनेक्शंस कहते हैं, वो पंद्रह सौ रुपये के मिला करते थे पर किलो वाट पे।
यस यस
आज उसका रेट जो हो गया है वो हो गया साढ़े चार हज़ार रुपये किलो वाट, तीन हज़ार रुपये का इजाफा। तो ये पैसा कहाँ से आ रहा है? ये हमारी जेब का तो पैसा है, हमारी जेब का ही पैसा केजरीवाल सरकार हमें फ्री पानी में देके और फ्री बिजली में देके तो क्या एहसान थोड़ी ना कर रही है हमारे साथ।
ठीक है सर, लेकिन लेकिन सर वो यहाँ से वहाँ कैसे ट्रांसफ़र होगा वो थोड़ा सा
कंपनी तो एक ही है, कंपनी तो एक ही है, बिजली कंपनी तो एक ही है, कोई अलग तो नहीं है।
जी। हम्म
जो क्राइटेरिया है वो सारा पैसा जा तो बिजली कंपनी के पास ही रहा है। अब वो हमें हमारे तीन हज़ार रुपये लेके हमें दो सौ रुपये की बिजली फ्री दे दे तो उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना हमारे को। एक व्यक्ति से तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ले रही है और दो सौ रुपये की बिजली मुफ्त दे रही है तो वो पैसा कहाँ जा रहा है? है तो हमारे ही पैसा, चाहे हमारे किसी व्यवसायिक भाई का हो, चाहे हमारे किसी नए भाई जो हमारे कमर्शियल डोमेस्टिक कनेक्शन, घरेलू कनेक्शन ले रहे हैं उनका हो, पैसा तो हमारा ही है और हमें ही वो वापस मिल रहा है।
लेकिन सर ये 200 यूनिट फ्री जा रहा है अभी आस आप भी जहाँ रहते हैं इसी आसपास के एरिया में सागरपुर में काफ़ी लोगों के बिजली के बिल तो ज़ीरो आए होंगे उनको राहत तो मिली है ना इस चीज़ से?
मैं आपको बता देता हूँ कि जो बिजली के बिल उन्होंने फ्री किए थे इस चुनाव के टाइम पे, वो था सर्दी का समय।
ठीक है।
सर्दी में कितने इश्यूज होते हैं सर?
नहीं वो
मैं आपको बता देता हूँ, जब ये इनका ब्लेम गेम जो होता है ना, वो यही होता है कि सर्दी के समय में उन्होंने बिजली के बिल फ्री कर दिए कि हम दो सौ यूनिट फ्री दे देंगे, ठीक है। उस टाइम हमारे सबके एसी बंद होते हैं।
ठीक है।
वो नवंबर में जीरो के बिल को दिखा दिखा के जो चिल्ला रहे थे, हमने बिजली का मेरा मेरा बिल जीरो, मेरा केजरीवाल हीरो, वो बिल बिल जीरो इसलिए आता कि एसी बंद हो चुके थे सबके, और गर्मी में वही बिल डबल हो जाते हैं, चार चार हज़ार रुपये के बिल आते हैं, तो वो कहाँ से निकल रहे हैं?
चलिए ये भी आ, इस इस चीज़ को भी अब नोटिस करेंगे कि गर्मियों में कितना बिल आ रहा है और सर्दियों में कितना बिल आ रहा है।
जी बिल्कुल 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 नोटिस कीजिएगा।
लेकिन एक आखिरी सवाल आपसे ये है कि क्या बीजेपी अब आगे जो इस तरीके की रणनीति गवर्नमेंट की आ रही है क्या बीजेपी इसका विरोध बड़े स्तर पे करेगी? क्या आपको लगता है कि बीजेपी रोक पाएगी इन इस तरह से बन रहे ठेकों को?
जी मैंने आपको पहले ही बताया है कि हम भाजपा कार्यकर्ता पुरजोर से इस चीज़ का विरोध करेंगे। जो हमारे जो दिल्ली के अंदर जो पुराने ठेके खोले हुए थे वहाँ पर आप प्राइवेट खोलिए, सरकारी खोलिए, हमें कोई इशू नहीं है।
हम्म।
लेकिन जो ठेके नए खुलेंगे और वो हमारे क्राइटेरिया को, जो दिल्ली सरकार का जो क्राइटेरिया उन्होंने नया बनाया उसके अकॉर्डिंग पिछले क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग बनेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अब जो नए ठेके बना रहे हैं उसके लिए हम पुरजोर विरोध करेंगे और हमें अगर गिरफ्तारी भी देनी पड़ी तो हम गिरफ्तारी भी देंगे।
ठीक।